Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is Dewashish Awasthi. जैसे आपको पता होगा we are dealing with 10 AM daily series, तो आज का LECTURE नंबर 120 है और आज का जो कट ऑफ होने वाला है that is going to be 7 marks. अगर आपको questions में कोई भी दिक्कत आती है, फॉर एग्जांपल अगर आपको कोई पर्टिकुलर सब्जेक्ट का क्वेश्चन नहीं बनता है, तो प्लीज़ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरी वेबसाइट को ज़रूर विजिट करिएगा, जहां पर आपको इंडिविजुअल कोर्सेज और Complete Courses UPSC ऐसे एग्जाम के लिए आपको डिटेल इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो चलिए देखते हैं हम आज 7 questions का कट ऑफ कौन-कौन क्लियर कर पाता है। तो देखिए जो पहला क्वेश्चन आपके सामने है, that is regarding Ramsar sites. आपने रामसर साइट सुनी होगी। तो क्वेश्चन यहाँ पर आपके सामने 4 रामसर साइट दी हुई है और पूछा गया है which of the following are the man made Ramsar sites of India. याद रखिएगा मैन मेड, तो थोड़ा सा टिपिकल क्वेश्चन कर दिया रामसर साइट में, मैन मेड रामसर साइट्स पूछी है। ऑप्शन है रोपर वेटलैंड, हरिके रिजर्वॉयर, भोज वेटलैंड या अष्टमुडी। ठीक है, अष्टमुडी केरल में है, मैं आपको बता दूं। तो इनमें से कौन सी ऐसी वेटलैंड है जो याद रखिएगा जो मैन मेड रामसर साइट है। ठीक है, तो आपके सामने ऑप्शन है 2 ओनली, 2 3, 1 2 3, ये सारे ही जो है वो रामसर साइट में मैन मेड है, ये जो 4 दी हुई है। ठीक है, तो मैं आपको बता देता हूँ जो अष्टमुडी है, याद रखिएगा ये आर्टिफिशियल मतलब मैन मेड नहीं है। रेस्ट जो तीनों है वो रामसर की मैन मेड साइट है, रिमेंबर। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाता है that is C, 1 2 and 3। Okay, अब आप मुझे कमेंट बॉक्स में रोपर, हरिके और भोज वेटलैंड जो है ये किस स्टेट में लोकेटेड है, ये कमेंट बॉक्स में आप मुझे मेंशन करके बताइए। ओके, अष्टमुडी मैंने आपको ऑलरेडी बता दी है, याद रखिए ये मैन मेड नहीं है, ये केरल में लोकेटेड है। ओके, तो अष्टमुडी के बारे में लिखा भी, it's a natural backwater lake in Kerala, remember. और रेस्ट जितनी भी थी वो मैन मेड रामसर साइट्स थी, रामसर वेटलैंड्स थी। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सेकंड में आता है, this is very important question, golden triangle या गोल्डन क्रिसेंट। याद रखिएगा ये दोनों एग्जाम में पूछा सकता है, गोल्डन ट्रायंगल या गोल्डन क्रिसेंट में क्या होता है ये। यहाँ पे तो सीधा सा क्वेश्चन पूछा गया ये किस चीज से रिलेटेड है गोल्डन ट्रायंगल और गोल्डन, गोल्डन क्रिसेंट। ओके, पहला लिखा हुआ है, इंसर्जेंसी, टेररिज्म, ट्रैफिकिंग से रिलेटेड है ये एरिया, ग्रेविटेशन एनोमली से रिलेटेड है, यूएस का काउंटर स्ट्रैटेजी चाइना पे जो स्ट्रिंग ऑफ पर्ल स्ट्रैटेजी उससे रिलेटेड है, या इलेक्टेड ड्रग प्रोड्यूसिंग एरियाज है वर्ल्ड के। These are the 4 options आपको पता होना चाहिए। आई होप बहुत लोग ने सुना भी होगा। Yes, correct answer is option number D. याद रखिए ड्रग प्रोड्यूसिंग एरियाज है वर्ल्ड में। अब आप कहेंगे इसको गोल्डन ट्रायंगल और गोल्डन क्रिसेंट हम क्यों कह रहे हैं, तो मैं वो, वो, वो भी आपको बता देता हूँ। यहाँ पर याद रखिए sir correct answer option number D है। बट देखिए ये है आपका गोल्डन क्रिसेंट, इसमें 3 कंट्रीज आती हैं, that is Iran, Pakistan and Afghanistan. और गोल्डन ट्रायंगल में याद रखिएगा Burma, that is Myanmar, Thailand and Laos. ठीक है, तो यहाँ पर लिखा भी है म्यांमार, थाईलैंड एंड लाओस। ठीक है, तो ये 3 कंट्रीज गोल्डन ट्रायंगल में है। एंड गोल्डन क्रिसेंट में आपको याद रखना ईरान, अफगानिस्तान एंड पाकिस्तान। तो ये भी पूछा जाता है इसके अंदर कौन सी कंट्रीज इंक्लूडेड है। ओके, तो ये पॉइंट आपको याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आते हैं। और ये याद रखिएगा ड्रग्स के लिए बहुत फेमस है, ड्रग्स न्यूज में इसलिए मैंने क्वेश्चन लिया है। वेस्ट बैंक की बात करते हैं, आई थिंक आपने वेस्ट बैंक सुना होगा, बहुत न्यूज में रहता है। पूछा गया इसको बॉर्डर कौन करता है? ऑप्शन है Israel, Syria, Dead Sea, Jordan या Lebanon. I think this going to be difficult question, okay, क्योंकि वेस्ट बैंक किसको बॉर्डर करता है ये आपको आइडिया होना चाहिए, आपने मैपिंग देख रखी होगी, then it could be easy. नहीं देखी है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आइए, हमने वर्ल्ड ज्योग्राफी में मैपिंग करा रखी है। वेस्ट बैंक की बात करें, येस इसराइल को टच करता है, ओके, मैं आपको बता देता हूँ। सीरिया नो, सीरिया को doesn't touch, okay, Dead Sea yes, Jordan yes, but याद रखिए लेबनान को भी टच नहीं करता है। तो करेक्ट आंसर आता है that is 1, 3 and 4। इसमें option number B is the correct answer. मैं आपको मैप दिखा देता हूँ यहाँ पर, इसमें आपको थोड़ा क्लियर हो। ऑफकोर्स एशिया का, एशिया का ही पार्ट है, इसलिए आपको याद रखना this is your West Bank, this is your Israel, okay, और ये डेड सी है, तो आपको इसको मैपिंग देखना भी आना चाहिए, ओके। चलिए, और कमेंट बॉक्स में मुझे लेबनान की कैपिटल कमेंट बॉक्स में आप मुझे मेंशन करिए, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्थ में आते हैं। पूछा गया है यहाँ पर कौन सी स्टेट बटरफ्लाई ऑफ कर्नाटका बनी है, तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हैं, southern bird wing, golden bird wing, striped hairstreak, golden butterfly. इनमें से कौन सी याद रखिएगा स्टेट बटरफ्लाई बनी है कर्नाटका की। This is very important. ये जो बटरफ्लाई मैं आपको बता दूं कर्नाटका की फ्लैग जो है उससे रिजेंबल करती है, that is why it is declare as state butterfly of Karnataka, okay. Correct answer है option number A, that is southern bird wing. मैं इसका डायग्राम दिखा देता हूं आपको, ठीक है, दैट इज आल्सो important. कभी कभी बटरफ्लाई से रिलेटेड भी क्वेश्चन आते हैं, तो याद रखिएगा कर्नाटका के मैप से, फ्लैग से रिजेंबल करती है, इसलिए इसको state butterfly of Karnataka declare किया गया। Remember answer is south bird wing, option number A. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में आते हैं, that is related to Pangong lake. I think आपने सुना होगा पैंगोंग लेक के बारे में। तो इससे रिगार्डिंग तीन स्टेटमेंट दिए गए हैं, which among the following statement are correct. पहला ये एक, अ, वेटलैंड है जो कि याद रखिए रामसर कन्वेंशन के अंदर आती है, first point. Second, line of actual control के पास है, अभी आपने डिबेट में भी सुना होगा। और ये एक ब्रैकिश वाटर लेक है, मतलब साफ पानी की झील नहीं है, ब्रैकिश है, तो वाटर यहाँ पर सॉल्टियर है, okay. These are three options, आपको बताना कौन से स्टेटमेंट सही है। अ, पांग, अ, याद रखिएगा पैंगोंग लेक के बारे में, this is one of the famous lake, okay. Correct answer 1 2 2 3 1 3 या 1 2 3। मैं बता दूं ये रामसर साइट नहीं है, रिमेंबर। तो फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग है, करेक्ट आंसर बी है, that is 2 and 3। Yes it's a brackish water lake और लाइन ऑफ कंट्रोल में है ये, ठीक है। तो याद रखिएगा लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल में, तो correct answer that is option number 2 and 3। इस लेक के बारे में आपको पता होना चाहिए, दैट इज वेरी important, ठीक है। चलिए इसकी PDF तो आपको ऑलरेडी अवेलेबल हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड से रिलेटेड। ये क्वेश्चन जो यहाँ पर, यहाँ पर तीन स्टेटमेंट दिए गए हैं रिगार्डिंग एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड। पहला, ये सेंट्रल सेक्टर स्कीम है। सेकंड पॉइंट, फाइनेंशियल year 2020 से 2022 दो साल के लिए स्कीम का ड्यूरेशन है। थर्ड, इसमें लोन मिलेगा फार्मर्स को। रिमेंबर किस लिए? ऑफकोर्स फार्मर्स को लोन मिलेगा प्री हार्वेस्ट और पोस्ट हार्वेस्ट मैनेजमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए। तो याद रखिएगा it provides loan to small and marginalised farmers for investment in projects for pre harvest, मतलब हार्वेस्ट करने से पहले और हार्वेस्ट करने के बाद आप याद रखिएगा आप वो, अ, पैसा यूज कर सकते हैं अपने एग्रीकल्चर के लिए, pre harvest as well as post harvest. तो ये स्टेटमेंट ऑप्शन नंबर थर्ड है। आपको बताना है एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड्स के लिए कौन सा पॉइंट सही है।
यस, आई थिंक जिसको आइडिया होगा, yes it's a India central sector scheme, first point सही है, बट सेकंड पॉइंट गलत है। फाइनेंशियल year ये 10 साल के लिए मैं बता दूं, 2020 से लेकर 2029 तक, 2 साल के लिए नहीं है, 10 इयर्स के लिए। तो सेकंड स्टेटमेंट रॉन्ग है। थर्ड स्टेटमेंट भी रॉन्ग है, क्योंकि पोस्ट हार्वेस्ट के लिए याद रखिएगा लोन्स प्रोवाइड करी, नॉट फॉर प्री हार्वेस्ट, ठीक है, हार्वेस्ट होने से पहले नहीं, हार्वेस्ट होने के बाद। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे ए ओनली है, that is 1 only is the, uh, correct answer. Okay, चलिए आप इसको रीड भी कर सकते हैं या आपको PDF अवेलेबल हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवेंथ में आते हैं। क्वेश्चन सेवेंथ है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस से रिलेटेड। आई थिंक आपने सुना होगा इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का हेडक्वार्टर हेग में है, दैट इज एट नीदरलैंड। ओके, तो फर्स्ट स्टेटमेंट है जो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है ये इंटीग्रल पार्ट है, अ, यूनाइटेड नेशन का, याद रखिए यूनाइटेड नेशन का एस्टैब्लिश द आईसीजे, मतलब जो यूनाइटेड नेशन है उसी ने इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस को जो है एक तरीके से एस्टैब्लिश किया है। ये आपको याद, पहला पॉइंट ये बोला गया है। सेकंड है इसे 15 जजेस होते हैं जो 9 इयर्स के लिए इलेक्ट होते हैं और जिसको इलेक्ट करता है यूनाइटेड यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के परमानेंट मेंबर्स। आपको पता होगा यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में 5 परमानेंट मेंबर्स होते हैं। ओके, तो which among the following statement are correct regarding international court of justice? Yes, statement 1 is correct. International court of justice आपको पता होगा यूनाइटेड नेशन का ही पार्ट है। ओके, तो फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है, बट सेकंड स्टेटमेंट रॉन्ग है। इसको actually United nation security council के जो मेंबर्स हैं वो नॉमिने मतलब, अ, लिस्ट बनाते हैं कि किसको बनाना है, बट एक्चुअली इनको याद रखिएगा इनको अपॉइंट कौन करता है, 15 जजेस और, अ, जो इलेक्ट होते हैं 15 जजेस जो इलेक्शन होता है इनका 9 इयर्स का, इनको इलेक्ट करता है यूनाइटेड नेशन की जनरल असेंबली, ना, ना कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल। तो ये गलत हो जाता है। तो first only is the, uh, correct answer. तो याद रखिएगा इसको जो, अ, इलेक्ट करता है वो है, अ, यूनाइटेड नेशन की जनरल असेंबली। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, अ, एट्थ में आते हैं, that is regarding FCRA, foreign contribution regulation act से रिगार्डिंग क्वेश्चन। ओके, पहला पॉइंट ये है कि ये एक फाइनेंशियल लेजिस्लेशन है, ओके, और implemented by reserve bank of India, इसको इंप्लीमेंट करता है reserve bank of India. Second statement है इस एक्ट के अंदर एनजीओ को, अ, फंड्स जो मिलते हैं फ्रॉम अब्रॉड उनको रजिस्टर कराना पड़ेगा, याद रखिएगा इस एक्ट के अंदर रजिस्टर करवाना पड़ेगा एवरी 5 इयर्स में। ठीक है, there are two statement regarding FCRA, this is one of the important act which came into picture in 2010. Okay, this is very important. तो याद रखिएगा yes it's a financial legislation, but याद रखिएगा, अ, इसको आरबीआई, अ, के अंदर नहीं है, ये होम मिनिस्ट्री के अंदर आता है। तो याद रखिए आरबीआई ये स्टेटमेंट गलत है। सेकंड स्टेटमेंट यस करेक्ट है, एनजीओ जो फॉरेन से फंड्स मिलते हैं उनको एवरी 5 इयर्स में रजिस्ट्रेशन कराना पड़ता है इसमें। तो इसका correct answer that is B है, दैट इज 2 ओनली, रिमेंबर। ठीक है, तो, अ, यहाँ पे आंसर नहीं लिखा हुआ, याद रखिए 2 only is the correct answer. यहाँ पे लिखा हुआ it's not under the reserve bank of India, it is under the purview of ministry of home affairs. ये एक्ट आया था 2010 में। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन्थ में आते हैं, यूनाइटेड नेशन से रिगार्डिंग क्वेश्चन है। क्वेश्चन यहाँ पे इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस आपने सुना होगा और इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट बोला गया है, दोनों ही डिस्प्यूट, डिस्प्यूट रेजोल्यूशन मैकेनिज्म है यूएन के, यूनाइटेड नेशन के हैं। First statement. Second, all the member of UN are the member of UNESCO also, जितने भी यूएन के मेंबर हो सारे यूनेस्को के मेंबर्स होते हैं। Which among the following statement are correct? 1, 2, 1 only, 2 only, both या दोनों ही स्टेटमेंट रॉन्ग है। Remember first statement totally wrong है। International court of justice, yes it's a part of UN, but international criminal court जो है वो इसका पार्ट नहीं है। कमेंट बॉक्स में आप मुझे बताइए इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट का हेडक्वार्टर का है, या आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। Of course it's not the part of UN, तो फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग है। सेकंड भी रॉन्ग है, याद रखिएगा। Correct answer option number D, neither one neither two, याद रखिए not two. All the members of UN are member of UNESCO, this is wrong. कुछ ऐसे मेंबर्स हैं यूनेस्को के मेंबर है, यूएन के नहीं है, यूएन के मेंबर है, यूनेस्को के नहीं है। तो याद रखिएगा ऐसा नहीं है कि यूएन के सारे मेंबर यूनेस्को के मेंबर हों। ओके, तो करेक्ट आंसर यहाँ पे that is option number D है। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर टेंथ में आते हैं। Last question again United Nation से रिगार्डिंग क्वेश्चन है। अ, सिक्स मेन ऑर्गन है, आपको पता होगा यूनाइटेड नेशन के, तो बोला गया कौन सा इसमें से ऑर्गन है। ओके, सिक्स मेन ऑर्गन थे, अब तो पांच ही बचे हैं, एक तो हट चुका है, तो अब there are now five organs. Okay, तो international court of justice, international criminal court, economic and social council, trusteeship council. Which among the following statement are correct? I hope मैंने अभी शायद बताया आपको इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट जो है वो यूएन का पार्ट नहीं है। तो सेकंड अगर नहीं है तो आई थिंक आप, अ, तीन ऑप्शन में आए, दो ऑप्शन में आते हैं बी एंड सी, तो याद रखिएगा yes C is the correct answer. International court of justice, economic social council, trusteeship council, तीनों ही जो है 1, 3 and 4, option number C is the correct answer, they are the part of United Nation. Okay, और मैं आपको बता देता हूँ जो 6 पार्ट है वो यहाँ पर मेंशन है, अभी बता दूँ 5 है क्योंकि एक ऑलरेडी हट चुका है। ठीक है, तो general assembly, security council, economic and social council, trusteeship council और इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस। तो अभी 5 ऑर्गन्स बचे हैं, एक हट गया है। ठीक है, तो चलिए यहाँ पर हमारा जो, अ, सीरीज थी वो कंप्लीट हो गई है। बट मैंने आपको बताया 5 ऑर्गन से बचे, एक हट गया है, तो जो ऑर्गन हट गया है वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए। Okay, so we have done with the 10 A M series. I hope आपको, अ, questions बने होंगे और कट ऑफ भी आपका क्लियर हुआ होगा। बट स्टिल अगर आपको कोई डाउट क्वेरीज है आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। इस लेक्चर की अगर आपको PDF चाहिए है, Whatsapp नंबर हमने यहाँ पर मेंशन कर रखा है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी Whatsapp नंबर दिया हुआ है, आप वहाँ से नंबर लेके हमें Whatsapp कर सकते हैं, हम आपको इसकी PDF अवेलेबल, अ, करा देंगे। ओके, अगर कोई डाउट क्वेरीज है जरूर कमेंट करें, जो हमने आपसे questions पूछे हैं उनको भी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। Thank you.